सभी पेरेंट्स, एंड डियर स्टुडेंट्स, सभी को मेरी गोड मौर्नेंग, मैं मैथ लेक्षरर देवी सिंग, आज फिर एक नई वीडियो के साथ आया हूँ, इस वीडियो में हम नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, जिसका नाम है कंटिनिटी एंड डिफेंसेबल नया चैप्टर है और ये इस चैप्टर का पार्ट फस्ट है, यहीं से इसकी सुरुवात होनी है और इसको ध्यान से आप देखिए, वीडियो को पूरा देखना है, जल्दवाजी में वीडियो नहीं देखना है आपको, पूरा देखने की बात मैं बार बार कहता रहता कि यह ऐसा matter होता है math का, जब तक आप पूरा नहीं देखोगे, आप इनको solve करके नहीं देखोगे अपने हाथ से, तो आप अच्छी performance math में नहीं दे सकते, तो चलिए matter पर चलते हैं, क्या है algebra of continuous functions, continuous functions क्या होते हैं, कैसे होते हैं, if f and g be continuous at a, यदि दो function आपको f और g दिये हुए हैं, और दोनों continuous हैं, अलग-अलग, at a, a पर, तो क्या होगा students, f plus g is continuous at a, तो हम यदि दोनों function को हम add कर दें, f भी continuous function है, g भी continuous function है, और फिर हम दोनों continuous functions का sum कर दें, तो वो continuous ही रहेगा, किस पर, at a पर, जिस पर आपको limit लगानी होती है, second में, f minus g is continuous at a, तोनों function की subtract continuous होगी, cf is continuous at a, where c is a real number, तो यदि किस real number से हम function को multiply कर दें, तो वो function यदि continuous है, तो real number से multiply होने पर भी continuous ही रहेगा, f is continuous at a, दोनों function की multiply कर दें, तब भी continuous ही रहेगा, और f by g is continuous at a, यदि हम एक function को दूसरे function से divide कर दें, तब भी वो दोनों ही function आपके क्या रहेंगे, continuous रहेंगे, यहाँ g a not equal to 0, तो जो आपका g a जो function होगा, वो not equal to 0 होगा, तब ही यह condition आपके apply होगी, यहाँ देखिए, question number first आपका, check the continuity of the following functions at the indicated points, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि बहुत ही simple chapter आपका यह है, बहुत ही ज़्यादा simple है, अच्छा, तो continuity आपको check करनी है, three parts हैं इसमें, fx equal to 2x plus 3 दिया हुआ है, at x equal to 1 पर, इसकी continuity आपको check करनी है, continuity का मतलब यह होता है, कि आपको बताना है, यह function continuous है, या फिर यह function discontinuous है, तो देखिए, आगे चलते हैं, here fx equal to 2x plus 3, तो fx equal to 2x plus 3, which is defined at x equal to 1, तो यहाँ ध्यान से आपको देखना है, हम करेंगे क्या, अब मैं आपको शुरुआत करा देता हूँ इसकी, हम यहाँ fx की value है, fx की value हमारी, यहाँ दियो ही है, 2x plus 3, 2x plus 3, अब यहाँ at x equal to 1, हम यहाँ x की जगे 1 put करेंगे, तो f1 हो जाएगा, तो x की जगे 1 put करोगे, 2 into 1 plus 3, कितना हो जाएगा यह, 2 plus 3, यह आपका 5 आजाएगा, और यह आपकी, यहाँ आप equation first से आप मान सकते हूँ, इसके बाद में आप क्या करना है, यहाँ मान होगे, आप equation first यहाँ नहीं, आप यहाँ मान होगे, तो क्या करना है, उसके बाद में देखे, now limit x tends to 1, l.i.m. का मतलब होता है limit, limit x tends to 1, fx आपको यह लिखना है, limit x tends to 1, fx, fx की value क्या है, fx की value आपकी 2x plus 3 है, लिख दिया जाएगा, जब हम x की जगह यहाँ 1 पुट करेंगे, x की जगह 1, तो आगे से यह limit x tends to 1 आपका हट जाएगा, remove हो जाएगा यह, जैसे ही हम x की जगह x की value पुट करते हैं, तो आगे से limit को हटा दिया जाता है, तो यह 2 into 1 plus 3, तो यह आपका 5 हो जाएगा, तो आप इसे equation second मान सकते हो, इसके बाद में फिर क्या होगा, दस limit x tends to 1 fx, तो limit x tends to 1 fx आपका कितना आप 5 आया, f1 आपका कितना आप 5 आया, limit x tends to 1 fx equal to f1 equal to 5, यदि limit x tends to 1 fx equal है f1 के, तो hence fx is continuous at x equal to 1, तो यह x equal to 1 पर जो यह function होगा, यह students आपका continuous function होगा, आपको मैं फिर बता देना चाहता हूँ, कि जो भी limit आपकी दी हुए होती है, x equal to 1 हो, x equal to 2 हो, x equal to 3 हो, x equal to minus 1 हो, x की value कुछ भी हो सकती है, real value आपकी x की हो सकती है, तो जो question आपको दिया हुआ है, एक बार तो आप x की जगे उस value को question में ही put कर दोगे, वहाँ से आपका equation first बनेगा, फिर again मैं limit x tends to 1 दिया हुआ तो x tends to 1 आ जाएगा, 2 दिया हुआ तो x tends to 2 आ जाएगा, fx, फिर यहाँ fx की जगे आपको fx की value रखनी होती है, value रखने के बाद में x की जगे आपकी limit रखी जाती है, x tends to 1 है, तो x की जगे हम यहाँ 1 रखेंगे, जैसे आप x की जगे x की value रखोगे, तो limit x tends to 1 को हटा दिया जाएगा, और यहाँ value रखती जाएगी, तो यह भी 5 आजाएगा, अगर यह दोनों ही equal आते हैं, equation first और second, तो ही आपका जो function है वो continuous होगा, यदि यह दोनों function आपके equal नहीं आते हैं, तो आपका यह function है, यह discontinuous हो जाएगा, जहाँ भी आपकी limit आपको दखानी है, चाहे वो 1 हो, यह और यह कोई भी real number हो, तो continuous function का वा आता है, जब equation first और second आपकी equal हो जाती है, तो सभी की अच्छी यह से समझ में यह आ गया होगा, second part देखिए, अब मैं आपको फिर ऐसे बताऊँगा, आपको repetition होना है, तो देखे second here, fx equal to 5x plus 5x minus 3 दिया हुआ है, which is defined at x equal to minus 3, तो x equal to minus 3 पर आपको continuity चेक करनी है, तो जो question आपका दिया हुआ है, एक बार तो हम इसी में रख देंगे, x की जागा minus 3, तो f minus 3, देख लो दियान से, 5 into minus 3, और फिर यह minus 3 आ है, तो minus 15 minus 3 minus 18, आप इसे equation first आप मान सकते हो, इसके बाद में now limit x change to minus 3, मैंने आपको बताया था था ना, कि जो limit आपको यहां दी हुई होती है, x की value जो होती है, उसी को change 2 में लिखा जाता है, तो limit LIM, limit x change to minus 3 fx, अब आप क्या करोगे, fx की जगए fx की value रखोगे, fx की value क्या है यहां से, 5x minus 3 है, इस value को यहां रख दिया जाएगा, अब हम क्या करेंगे, अब यहां x की जगए हम minus 3 put करेंगे, क्योंकि x change to minus 3 है, जब हम x की जगए minus 3 put करेंगे, तो आगे से limit हट जाएगा यहां से, इसे remove करके, x की जगए minus 3, तो यह आपका आया minus 15, और minus के यह आपका 3 आया, तो यह आपका कितना जाएगा, यह आपका minus 18 आजाएगा, और यह आपकी equation क्या होगी, second हो जाएगी, जब आपकी equation second हो जाएगी, आपकी equation first और second, दोनों ही क्या है, equal आचकी है, यह आपकी equation आपकी first आचकी है, यह आपकी first हो गई यह आपकी equation आपकी second हो गई from equation first and second limit exchange to minus 3 fx equal to f minus 3 equal to minus 18 hence fx is continuous at x equal to minus 3 तो सभी की समझ में यह आ गया होगा बहुत ही आराम से कराया है क्योंकि सुरुवात है chapter की इस वज़े से इसमें थोड़ा time हमको लेना पड़ेगा आगे देखिए अब क्या करना है जो आपका third parts है third parts में क्या दिया हुआ है देखते हैं यहाँ question पर चलते हैं उल्टा यह और भी कुछ दिया हुआ students यह यहाँ पर x equal to 5 और दिया हुआ है तो जैसे हमने 3 पर इसकी continuity दिखाई दी इसी तरीके से at x equal to 5 पर भी इसकी continuity दिखानी है मतलग जैसे हमने minus 3 पर दखाया ऐसे हम minus 5 पर दखा देंगे कैसे दखाएंगे एक बार तो f 5 x की जगा 5 रख दिया जाएगा तो यह आ जाएगा 5 into 5 minus 3 25 minus 3 कितना जाएगा 22 आ जाएगा और equation first आपकी यह हो जाएगी इसके बाद में limit क्या करोगे आप limit x tends to 5 f x f x की value क्या है f x की value हमार पास 5 x minus 3 है students क्या करोगे x की जगे x की value रखेंगे हम 5 तो आगे से इसको हटा दिया जाएगा तो यह आएगा 5 into 5 minus 3 यह भी कितना आजाएगा आपका 22 आजाएगा equation आपकी second आजाएगी from equation first and second क्या आएगा limit x tends to 5 f x equal to f 5 equal to 22 thus it is this is continuous function at x equal to 5 तो यह आपका two question दे दिये गए थे एक में ही यहाँ देखिए आपको बता भी देता हूँ आपको देखाई भी दे रहा होगा board पर यह देखो आपका 22 आया first equation मान लेना इसे इसे आप second मान लेना limit x tends to 5 f x equal to f 5 equal to 22 hence f x is continuous at x equal to 5 तो same question था दोनों दो की जगे तीन question हो चुके है तो इस type के questions को आपको ऐसे solve करना है थड़ा आपका parts दिया हुआ है f x equal to 2 x square minus 1 which is defined at x equal to 3 same है कोई भी changing नहीं है इस question में तो बिलकुल भी तो आप जो question दिया हुआ है x की जगे 3 रखोगे तो equation first हो जाएगा फिर आप limit लगाओगे limit x tends to 3 f x f x की जगे आप f x की value रखोगे जब आप x की जगे 3 रखोगे तो आगे से यह हट जाएगा तो यह आपका आ जाएगा यह 17 आया equation second आ जाएगी तो limit x tends to 3 f x f 3 equal to 17 तो यह दोनों ही equal आ गई 17 के hence f x is continuous at x equal to 3 यह आपको यहाँ नकालना था continuity इसी तरीके से यहाँ नकाली जाती है इससे आगे देखिए students क्या है question दिया हुआ है आपका prove that the function f x equal to x की power n is continuous at x equal to n तो क्या है कि n पर यह continuous आपको दिखाना है where n is a positive integer n क्या दिया हुआ है positive integer आपको दिया हुआ है n here f x equal to x power n which is defined at x equal to n n belong to positive integer तो यह positive integer का notation होता z plus का जो होता है तो f n equal to अब यहाँ देखिए क्या किया x की जगा n रख दिया x की जगा n रख दिया आप इस equation first मान सकते हो फिर आप क्या करोगे इसमें आप जैसे हमने पहला question किया था उसी तरीके से हम कर सकते हैं again तो यह आ जाएगा limit limit x tan to n आप f x करोगे फिर फिर जब आप f x करोगे तो limit x tan to n और f x की value आपकी क्या है यहाँ x की power n है अब यहाँ x की जगा n रखेंगे तो आगे से यह अट जाएगा तो यह भी आपके n की power n नहीं आ जाएगी तो यह आपके equation second हो जाएगी from equation first and second limit x tan to n f x equal to f n equal to n की power n तो यह from equation first and second से क्या हो जाएगा f x is a continuous function at x equal to n आ जाएगा जैसे इसने किया है अब भले इसे आप ऐसे मत करना जैसे मैंने आपको बता है ऐसे आप कर लेना तो यह आपका continuous function हो जाएगा और आपका question आ जाता है third question number third क्या है examini the following function for continuity at x equal to 2 पर continuity दिखानी है आपको मैं बता देता हूँ यह important question है paper में आ चुका है कैई वारा चुका है और इस type के competitive exam में भी पूछ लिए जाते हैं तो here fx equal to यह आपको दिया हुआ है आप क्या करोगे limit लगाओगे किस पर जब भई at x equal to 2 दिया हुआ है 2 पर आपके limit लगेगी तो limit x tends to 2 fx क्या करोगे fx की जगे आप fx की value रखोगे x की जगे minus 4 है तो इसको factorize करेंगे एक बार minus का करेंगे एक बार plus का करेंगे minus वाले से minus वाला cancel हो जाएगा तो limit x tends to 2 x plus 2 आया अब आप x की जगे 2 को रखोगे तो यह आ जाएगा आपका 2 plus 2 कितना हो जाएगा यह 4 हो जाएगा आप इसे equation first आप मान सकते हो उसके बाद मैं but f2 अब यहाँ ध्यान से देखी x equal to 2 यह दिया हुआ है न तो इसको हम क्या लखेंगे but परंतु f2 किसके equal दिया हुआ 0 के equal दिया हो given यह आपके equation second हो जाएगी अब from equation first and second अब ध्यान से देखे यह तो 4 था और यह क्या आया यह आपका 0 आ गया continuity आपको दखानी है कि यह continuous है या यह discontinuous है equal तो यह आए नहीं जब यह equal नहीं आए तो फिर यह discontinuous हो जाएगा यह continuous नहीं रहेगा तो आप क्या रखोगे so limit x tends to 2 fx not equal to f2 क्योंकि यह equally नहीं आए जब यह equal नहीं आए तो hence fx is discontinuous at x equal to 2 तो at x equal to 2 पर यह discontinuous आपका आजाएगा तो मैंने आपको पहले भी बताया है यदि यह दोनों equal आते हैं तो यह continuous होता है यदि नहीं आते हैं तो यह discontinuous होता है students एक बात का और ध्यान रखना है आपको विसे इस रूप से हमने देखिए यहाँ पर मैं आपको दोबारा बता देता हूँ यदि आप इसमें सीधा आप limit रखोगे इसके factor आई जी यदि आप नहीं करोगे तो यह आपकी 0 upon 0 form आ जाएगी जो आपकी not defined होती है तो मेरा कहने का मतलब यह है जहाँ भी आप factor नहीं करोगे यदि आप इसमें सीधे limit रखोगे तो क्या होता है 2 की पावर 2 minus 4 upon 2 minus 2 यह आ जाता और आपको पता है 4 minus 4 और 2 minus 2 तो यह 0 upon 0 form आती या नहीं आती अगर 0 upon 0 form आ जाती है तो फिर हमारा यह rule जो है वो fail हो जाता है उसके बाद में हम factorization method का यूज करते हैं या substitution method का यूज करते हैं मैं आपको बता दूँ तो यदि 0 upon 0 form आपके आ जाती है तो फिर वो must हो जाता है कि हम उसको convert करें factorize करें या उसमें कोई formula लगाए जिससे कुछ cancel हो जाए और आपका answer आ जाए तो ये बात आपकी समझ में आ गई होगी कि हमने यहां CD limit क्यों नहीं लगाई है CD limit 0 upon 0 form के वज़े से हमने नहीं लगाई है अच्छा आगे देखिए अब देखिए discuss the continuity at x equal to 3 at x equal to 3 पर continuity दखानी है फिर वो ही तरीका है f x equal to आपको दिया हुआ है ये function आपको दिया हुआ है आपको ये 3 पर बताना है ये continuous है discontinuous है तो here f x equal to लिख लिया जाएगा so limit x tends to 3 3 पर ही तो दी हुए है limit limit x tends to 3 f x equal to limit x tends to 3 ये ले लिया है ये function f x तो इसके बाद में क्या किया है उपर के factor हमने अलग कर दिये नीचे के factor अलग कर दिये x minus 3 से x minus 3 cancel हो गया तो limit x tends to 3 x plus 2 upon x plus 5 आया अब क्या करोगा आप जब limit लगाओगे x की जगे जब आप 3 लगाओगे तो आगे से ये हट जाएगा तो 3 plus 2 over 3 plus 1 तो 5 by 4 हो जाएगा ये आप equation firstly से आप मान सकते हो इसके बाद में students आपको क्या करना है फिर यहाँ देखिए if x equal to 3 but फिर वोई बात है पहले equation वाली but f3 equal to 5 by 3 दिया हुआ है ये आपका second हो जाएगा अब ये तो आपका 5 by 4 है ये आपका 5 by 3 है equal तो ये है नहीं ये ये equal नहीं है तो ये function आपका continuous नहीं होगा ये आपका discontinuous हो जाएगा देखिए इसने ये ही लखा है so limit x tends to 3 fx not equal to f3 hence fx is discontinuous at x equal to 3 तो या इस पर discontinuous आपका आचोका है इससे आगे देखिए important question है आपका question number 5 इसका जो first part है fx equal to sin 2x upon sin 3x when x not equal to 0 यहां देखिए 2 when x equal to 0 तो आपकी first condition तो यहां से बनेगी first equation और second equation आपकी यहां से बनेगी यहां limit लगाने के बाद यदि ये 2 के ही equal आजाते हैं तो ये continuous हो जाएगा नहीं आता है तो ये discontinuous आपका होई जाएगा उसके बाद में देखिए हम आगे बढ़ते हैं तो ये आपका जाएगा limit x tends to 0 बही 0 पर limit लगानी है fx fx की value आपको दी हुई है sin 2x over sin 3x दी हुई है अब आप क्या करोगे हम आगे बढ़ते हैं तो इसमें क्या दिया हुआ है देखिए ध्यान से limit x tends to 0 sin 2x over sin 3x तो क्या करेंगे हमें से 2x से हमें से multiply करेंगे यहां उपर और 2x से हमें से divide करेंगे ऐसे ही sin 3x है 3x से हम multiply करेंगे numerator को 3x से हम divide करेंगे तो students आपने यह पलस 1 में पढ़ा होगा sin x upon x एक formula होता है limit x tends to 0 sin x over x equal to 1 होता है यदि angle यहां x है तो यहां भी x होना चाहिए यदि यहां 2x है तो यहां भी 2x यहां 3x है तो यहां भी 3x हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं limit x tends to 0 x over sin x x over sin x भी आपका यह भी 1 ही होता है यह भी क्या होता है 1 ही होता है यह भी आपका तो यहां देखे जब आप इसमें limit लगाओगे तो यहां आपका x से x cancel हो जाएगा यहां यह 2y3 आपका आगया चुका है जब यहां angle 2x आपका बन जाएगा तो limit यहां according to angle लगेगी 2x tends to 0 लगेगी अब यहां x tends to 0 नहीं लगेगी अब 2x tends to 0 लगेगी यहां आपका angle 3x तो य है तो यह आपका 2y3 आ चुका है यह आपके equation first हो जाएगी but f0 equal to 2 दिया हुआ यह given है यह equation second from equation first and second limit x tends to 0 fx not equal to f0 hence fx is discontinuous at x equal to 0 तो यह इस पर कैसा function हो जाएगा यह discontinuous function students हो जाएगा इस से आगे second part को फिर वही system है कि limit x tends to 0 at यहां x equal to 0 पर यह आपको limit दखानी है तो क्या करना है limit x tends to 0 fx limit x tends to 0 fx की जगे fx की value रख दी है यहां हमने इसमें limit अलग लगा दी है और पिछले वाले function में limit को अलग लगा दिया है तो limit x tends to 0 sin x over x यह 1 होता है formula से और जब आप यहां 0 रखोगे कहां पर यहां पर x की जगे तो cos 0 आपका 1 होता है 1 पलस 1 आपका 2 हो जाएगा equation first आपकी आजाएगी also f0 equal to 2 दिया हुआ ही है तो यह second आजाएगा तो equation first or second आपके equal आचोगी है तो यह function आपका continuous होगा ना कि यह आपका discontinuous होगा तो limit x tends to 0 fx equal to f0 equal to 2 hence fx is continuous at x equal to 0 यह इसका दूसरा तरीका है इसे छोड़िए यह substitute method है substitution method से किया हुआ है छोड़ दो इसे इससे आग देखते हैं अब देखें question number six exam ने for continuity at x equal to 0 x equal to 0 पर आपको continuity दखानी है इस पूरे ही chapter में आपको continuity ही दखानी है कि भाई यह जो function है यह continuous है या यह discontinuous है discontinuous कहलो या not continuous कहलो या फिर दो function आपको continuous दिये हुए होंगे वहां से आपको यह पूछेगा find the value of k, find the value of a, find the value of b, find the value of c इस तरीके से आपको question पूछेगा important question है एक्जाम में आच होगा है fx equal to 1 minus cos 4x over x square, x not equal to 0, 8, x equal to 0 फिर वोई सिस्टम है 8x equal to 0 अब यहां पर left hand limit left hand limit, left hand limit, left hand limit, left hand limit का एक तरीका होता है, इसे लगाने का, left hand limit का देखिए आपकी number line है, यह आपका 0 हो जाता है बीच में, यह आपका minus 1 हो जाता है, इदर आपका minus 2 हो जाता है, इदर positive numbers 1, इदर 2 हो जाएगा, तो left hand limit का मतलब negative numbers, right hand limit का मतलब positive numbers, जब negative numbers हैं, तो इसमें तभ ही तो यहां limit जो left hand limit आप लगाओगे तो limit x tends to आपकी ऐसे लगेगी limit x tends to अब 0 है तो 0 और इसके उपर ऐसे minus का sign लगेगा और यदि आप यह right hand limit लगाते हैं उसे हम denote करते हैं रहल right hand limit उसमें लगाते हैं हम 0 plus 0 हो तो 0 plus right hand limit में और left hand limit लगाओगे 0 पर तो 0 minus यदि at x equal to 1 पर आप left hand limit लगाओगे तो x tends to 1 minus left hand के लिए और right hand limit लगाओगे आप इसमें तो 1 plus कोई भी चीज यहां दी हुई हो left hand के लिए उपर minus लगा जाता है और नीचे plus लगा जाता है ध्यान रखनें तो left hand limit इसमें लगाया तो 0 minus अब आप क्या करोगे इसका फिर एक system होता है क्या कि जब हम left hand limit लगाते हैं तो फिर हम put करते हैं put x equal to अब यह 0 minus है तो हम यह 0 minus h put करेंगे क्या put करेंगे 0 minus h किस की जगए x की जगए तो जब हम x को h में change करेंगे h में जब हम change कर देंगे इसे तो क्या होगा अब आपकी जो limit है वो x tends to 0 minus नहीं रहेगा अब वो limit आपका h tends to 0 हो जाएगा मतलब function को h में change करते ही limit आपकी according to h लगेगी according to the function limit लगती है तो h tends to 0 यहाँ limit आपकी लग जाएगी तो 1 minus cos 4x की जगए 0 minus h 0 इसने दखाए नहीं है कोई मतलब नहीं होता है x की जगए minus h का square आगे देखिए अब इससे आप solo करिए limit h tends to 0 1 minus अब देखो cos minus theta cos theta यह होता है आपको बताया था inverse function वाले chapter में तो यह आ जाएगा 1 minus cos 4h over h square minus h का whole square भी h square minus का square भी plus में आता है और plus का square भी plus में ही आपका आता है तो अब इससे आगे solve करेंगे तो 1- देखो यह देहान से तो यह क्या है 1 minus cos 4h यह एक formula होता है formula किसके actual होता है 2 sin square 2h की actual होता है यह आपको देहान रखना है 1 minus cos 4h किसके actual होता है 2 sin square 2h के over h square यहाँ नीचे दिया हुआ ही है अब आप क्या करोगे इसे solve करने के लिए जहां से देखिए यहां जो आपका आएगा मैं आपको बता देता हूँ जो 2 है इसको तो हम ले लेंगे बाहर जो constant होता है उसे बाहर लिख दिया जाता है limit h tends to 0 जहां से देखिए sign 2h sign 2h over h और इसका परफेक्ट सुकेर करिए इसे सीधा जो आप इसे परफेक्ट सुकेर करोगे अब यहां देखो ऊपर तो angle 2h है नीचे h है तो आप इसे 2 से multiply करोगे 2 से divide करोगे h को और 2 से multiply मतलब numerator में भी 2 से multiply और denominator में 2 से multiply अब यह क्या हूँ 2h बाइ 2h बन गया अब यह 2 का सुकेर 4 4 आ जाएगा कहां बाहर 4 2 जा कितना हो जाएगा यह 8 हो जाएगा और अब यहां limit h tends to 0 नहीं लगेगी क्या लगेगी 2h tends to 0 तो वही इसने दखाया गया देखो यहां आपका angle same किया angle same करने के बाद 8 आ गया अभी मैंने आपको बताया था यह आपका 1 हो जाएगा 1 का सुकेर 8 है यह 8 बन जा 8 हो जाएगा एक क्यूशन आपका first आ जाएगा अब बात आती है आपकी right hand limit पर right hand limit पर आपकी बात आती है तो मैंने आपको बताया था limit exchange to 0 plus 0 plus लगेगा function आपका जोंकीते हों फिर आप क्या करोगे यहाँ put करोगे left hand limit में तो putting x equal to 0 minus h होता था परन्तो इसमें right hand limit में यदि 0 plus है तो यहाँ x की जगे 0 plus h put होगा फिर वो ही बात है जब हम function को h में change करेंगे तो यह limit h change to 0 आएगा तो 1 minus cos 4h आजाएगा over h का whole square आजाएगा अब इससे हम आगे चलते हैं तो आगे हम step को देखेंगे तो देखें क्या आता students तो यहाँ आपका आजाएगा limit h change to 0 1 minus cos 4h over h square फिर 1 minus cos 4h का फिर यहाँ formula लगाएगे 2 sin square 2h by h square 2 को आगे ले लिया जाएगा हाला कि इसने दखाया नहीं है फिर angle same किया जाएगा angle same करने के बाद यहाँ फिर आपका 8 आजाएगा 4 to 8 आजाएगा और यह आपका 1 के equal हो जाएगा 1 का square 1 होता है यह आपके equation second हो जाएगी अब आप क्या करोगे फिर इसमें क्या है also f0 द्याँ से देखना f0 इसने दिया हुआ है देखो द्याँ से f0 f0 इहाँ से क्या दिया हुआ है f0 इसने 8 के equal दिया हुआ है तो यहाँ f0 equal to 8 और दिया हुआ है तो left hand limit भी हमने नकाली left hand limit कितने आई थी वो 8 आई थी right hand limit भी हमने नकाली वो भी कितने आई थी, 8 आई थी, left hand limit को first मान लेना, right hand limit को second equation मान लेना, f0 को third मान लेना, जब ये तीनों ही आपके equal आ जाएंगे, तब ही ये function continuous होगा, बाकि यदि आपके left hand limit, left hand limit और right hand limit equal हैं, और ये equal नहीं है, दो equation आपके equal हैं, और third equation आपके equal नहीं है, तब भी आपका function discontinuous होगा, कहने का मतलब ये है, कि यदि ये तीनों ही equations आपके equal आती हैं, तो function आपका continuous होगा, otherwise function आपका discontinuous हो जाएगा, और आपको आगे हम और बताते हैं, यहां आप ध्यान से देखिए, जब आप देखोगे, तो यह आपका आजाएगा, चलिए, right hand limit, left hand limit equal to right hand limit equal to 8, उसके बाद implies x tends to 0, fx equal to 8, also यहां हम चल रहे थे, also f0 equal to 8, limit x tends to 0, fx equal to f0 equal to 8, hence fx is continuous at x equal to 0, तो यह function इस पर क्या हो गया, continuous function हो गया, इससे आगे, आप हम चलते हैं, question number 7 पर, question number 7 क्या है आपका, discuss the continuity of the following functions at x equal to 0, जब x equal to 0 पर आप limit लगाओगे, इसमें 4 आपके parts दिये हुए है, तो यहां देखो, x less than 0 दिया हुआ है, x greater than equal to 0 दिया हुआ है, तो मैं आपको बता देता हूँ, आपको ध्यान रखना है, जो आपका छोटा interval होता है, यह होता है, छोटा interval, less than, और यह interval होता है, आपका बड़ा, इसका मतलब क्या हुआ, यहां x की जो value है, वो 0 से छोटी value है, यहां क्या है second में, जो x की value है, greater, x की जो value हो 0 के equal है, यह 0 से बड़ी है, तो यहां ध्यान रखना है, कि जो भी आपका less than होता है, जो आपका छोटा interval होता है, उसमें left hand limit लगती है, उसमें क्या लगती है students, left hand limit, उसमें लगती है, छोटे interval में, छोटे interval में हमेशा left hand limit लगाई जाती है, बड़े interval में हमेशा right hand limit लगाई जाती है, और जिसके साथ य equal लगा होता है नीचे जैसे इसके साथ ही equal लगा हुआ greater than equal लगा हुआ है फिर यहां से आप F0 भी नकालोगे F0 यहां से 0 plus 1 1 ही आ जाएगा तो मैंने क्या कहा कि जब आपका interval होता है छोटा तो वहां लगाई जाती है उस function में left hand limit जब आपका interval होता है बड़ा वहां लगाई जाती है आपके right hand limit अब यह आपकी मर्जी है आप left hand limit को पहले लगाते हो या right hand limit को आप पहले लगाते हो आप किसी भी limit को पहले या पीछे लगा सकते हो left hand limit को भी और right hand limit को भी आगे पीछे इनको किया जा सकता है इस से हमर क्वेशन पर कोई भी प्रभाब पढ़ने वाला नहीं है तो इसने ह में चेंज करने के लिए तो पॉटिंग एक्स एक्वल जीरो माइनस ह तो यहां एक्स की जगे जीरो माइनस ह साप रखोगे यहां भी और यहां भी तो आपकी जो लिमिट ह ह टेंज टो जीरो हो जाएगी अब साइन माइनस ह क्या होता है माइनस साइन ह होता है लिमिट ह से लो जाएगा तो यह आपका जाएगा limit h tends to 0 sin h over h और यह होता है आपका फॉर्मूले से 1 आप इसे equation first मान सकते हो इससे आगे देखिए आगे जब हम चलते हैं तो right hand limit right hand limit भी ऐसी लगाई जाती है आपको पता है 0 minus आए था यहाँ 0 plus आजाएगा right hand limit limit x tends to 0 plus fx fx के value जहाँ आपका बड़ा interval दिया हुआ था वो function यहाँ लिया जाएगा x plus 1 अब आप क्या करोगे putting करोगे putting x equal to 0 plus h तो यहाँ 0 plus h करोगे तो limit h tends to 0 हो जाएगा h plus 1 जब यहाँ limit लगाऊगे h की जगे 0 तो 0 plus 1 1 ही आजाएगा तो left hand limit equal to right hand limit equal to 1 implies limit x tends to 0 fx equal to 1 अब क्या है so limit x tends to 0 fx अब f0 भी तो आपको नकालना है कि जो greater than equal to दिया हुआ था नीचे वाला function तो वहाँ हम सीधा उस function में f0 रखेंगे तो वह आजाएगा आपका 0 plus 1 equal to यह 1 ही आजाएगा तो left hand limit भी 1 right hand limit भी 1 f0 भी 1 तो तीन ही condition आपकी 1 आगई hence fx is a continuous at x equal to 0 तो यह आपका आजाएगा इसके बाद में आप देखे second है second में क्या है here fx equal to x cos 1 over x x not equal to 0 और यहाँ at x equal to 0 पर 0 दिया हुआ है तो दो condition आपके बनेंगे left hand limit लगाईए limit अब देखो जहाँ आपका interval greater than और less than नहीं दिया हुआ है केवल यह दिया हुआ है x not equal to 0 जिदि आपका ऐसा कोई function है जिसमें limit जो आपका दिया हुआ है ना तो less than k में है ना वो greater than k में है तो फिर हम इसी function में left hand limit लगाते हैं और इसी function में हम right hand limit लगाते हैं तो यहीं से आपके दोने equation बनेंगी left hand limit वाली भी और right hand limit वाली भी इससे आगे देखिए left hand limit इसी function में लग जाएगा 0 minus तो आप क्या करोगे putting x equal to 0 minus h एक्स की जगे minus h साप रखोगे आप इसे solve करोगे limit h tends to 0 minus h अब क्या होगा cos minus theta cos theta ही होता है cos 1 over h अब आप क्या करोगे यह 0 आ जाएगा जब h tends to 0 रखोगे तो यह 0 आ जाएगा cos 1 over h क्या होता है यह finite quantity between minus 1 and plus 1 इसका मतलब क्या हुआ इसकी value जो होती है वो defined नहीं होती है cos की value हमेशा minus 1 और plus 1 के बीच में लाई करती है तो जब कोई भी value इसकी जदी आएगी और जब उससे हम 0 से multiply करेंगे तो ओ already 0 हो जाएगा इसे हम equation अपनी first मानेंगे इसके बाद में आप right hand limit लोगे right hand limit में limit x tends to 0 पलस लगेगा fx fx में यही function लिया जाएगा मैंने आपको बताया था इसे लेने के बाद में आप putting x equal to 0 पलस h करोगे 0 पलस h put करने के बाद में आगे चलते हैं तो आपका यह आजाएगा limit h tends to 0 h cos 1 over h अब यहां फिर आप limit लगा होगे तो आगे से फंक्सन अट जाएगा तो 0 a finite quantity between minus 1 and plus 1 इसके कोई भी value आएगी रखने पर वो minus 1 और plus 1 के बीच माएगी तो इसको हम किसी finite quantity को 0 से multiply करेंगे तो 0 आजाएगा यह आपके equation second आजाएगा left hand limit equal to right hand limit equal to 0 implies limit x tends to 0 f x equal to 0 यहां से आपका आचुका है also f 0 equal to 0 दिया हुआ है तो यह सभी equal आगए left hand limit भी right hand limit भी f 0 भी सभी 0 के equal है hence f x is continuous at x equal to 0 आपका answer आचुका है यह इसके बाद में आपका third part है फिर वो ही बात आजाती है students आप left hand limit भी इसी में लगाओगे right hand limit भी इसी में लगाओगे यह भी एक finite quantity आएगी यहां से भी देखिए left hand limit जब आपने लगाया तो ज्यादा detail में आप जाने की जरूरत नहीं है तो आपका यह 0 आजाएगा क्योंकि यह finite quantity between minus 1 and plus 1 होता है तो यह 0 आगए फिर आप right hand limit लगाओगे right hand limit में भी आपका यह 0 आ जाएगा पहली ही तरह है उसके बाद में f0 0 दिया हुआ है तो तीनों ही condition आपकी यह 0 के equal आ गई left hand limit भी right hand limit भी और f0 भी 0 के equal hence fx is continuous at x equal to 0 आपका question हो चुका है इससे आगए देखिए fourth part आपका क्या दिया हुआ है here fx equal to अब यह क्या है magnitude of sin x over x if x not equal to 0 1 if x equal to 0 अब आप करोगे क्या आपको दो तरीके होते हैं इस question को करने के लिए जो modulus आपका function होता है modulus function modulus function वो plus minus का होता है क्या होता है वो plus minus का यदि हम sin x से modulus अटा हैं तो एक बार तो sin x के सामने पलस लिया जाएगा जिस तरीके से इसने लिया हुआ देखिए fx equal to लिख देना आप यहाँ fx equal जब आप negative लोगे तो limit आपकी less than आती है बही negative negative का मतलब क्या हुआ left hand side में जाना left hand side में जाने का मतलब क्या छोटा छोटे का मतलब x less than 0 one आपका दिया हुआ ही है यह आपकी यह one दिया हुआ है जब आप positive लोगे modulus function को तो आपकी जो limit होगी वो x greater than 0 होगे भई हमेशा जो आपका positive function होता वो बड़ा होता है इस वजए से इसमें greater than का sign आता है और जो आपका function आपका जो होता है negative वो छोटा होता है वहाँ less than का sign आता है अब आप क्या करोगे जो छोटा interval है छोटा interval है यह इसमें आप लगेगी left hand limit इसमें आप left hand limit लगाओगे उसके बाद में जो बड़ा interval है इसमें आप right hand limit लगाओगे फिर दोनों को देखोगे left hand limit और right hand limit की जो value है वो equal आई या नहीं उसके बाद में आप देखोगे f01 के equal है तो आपका left hand limit भी one ही आना चाहिए right hand limit भी one ही आना चाहिए जब तीनों ही वनाएंगे तो यह continuous function होगा otherwise यह discontinuous function हो जाएगा देखिए तो left hand limit अब मैंने सारा कुछ आपको बता दिया है आगे बढ़ते है at x equal to 0 left hand limit लगाएंगे तो यह आपका आ जाएगा negative function में left hand limit लगेगी फिर वोई बात है putting वाली putting करके h tends to 0 हो जाएगा तो minus one equation first हो जाएगा right hand limit लगाओगे limit x tends to 0 plus हो जाएगा फिर putting x equal to 0 plus हो जाएगा यह equation second हो जाएगे left hand limit not equal to right hand limit यह तो यहीं से equal नहीं आया जो left hand limit हो minus one आई और जो आपके right hand limit हो plus one आई तो left hand limit not equal to right hand limit implies limit x tends to 0 fx does not exit hence fx is discontinuous at x equal to 0 यदि यह सुरुआत में equal नहीं आते हैं पिर हम को थड़ equation बनाने के कोई भी जरूरत नहीं है तो यह सुरुआत में ही आपका discontinuous आ जाएगा इसके बाद में आप देखिए example 8 अपना test for continuity at x equal to a the function तो continuity के लिए यह आपको test करना है कैसे वह आपका यह function दिया हुआ है तो आप क्या करोगे इसमना तो less than दिया हुआ है interval में ना इसम ग्रेटर दें दिया खुआ है तो इसे में आप left hand limit लगाऊगे और इसे में आप right hand limit लगाऊगे तो क्या किया है और किस पर लगाऊगे limit a पर लगाऊगे क्योंकि a दिया हुआ है यहां at x equal to a left hand limit x tends to a minus तो यहाँ यह a minus function लिख दिया है अब क्या करोगे आप अब आप put करोगे put x equal to a minus h a minus h put करोगे तो limit h tends to 0 हो जाएगी जहां कहीं आपको x दिखाई दे रहा है वहाँ a minus h से वहाँ आ जाएगा आपका जब आप इसे simplify करोगे a से a आपका cancel हो जाएगा तो यह limit h tends to 0 minus h cos यहाँ भी a से a cancel हो जाएगा 1 over minus h तो यह cos minus theta cos theta ही होता है तो यह आपका आजाएगा इसे आगे हम बढ़ते हैं देखते हैं क्या आता है तो यह आपका आजाएगा देखिए यह cos minus theta cos theta ही होता है तो अब जब आप इस में limit रखोगे तो h की जगे आप जब 0 रखोगे तो यह 0 आ जाएगा cos 1 over h यहाँ value जो होती है fix value नहीं होती है यह finite quantity होती है between minus 1 and plus 1 तो यह आपका 0 ही हो जाएगा equation first इसी तरीके साब right hand limit वी इसी function में लगाओगे तो यह आ जाएगा x tends to a plus बिल्कुल same s आई है यह भी आपका 0 आ जाएगा यह आपकी equation आपकी second हो जाएगी so left hand limit equal to right hand limit equal to 0 implies limit x tends to a f x equal to 0 आ जाएगा इससे आगे देखिए also f x वी तो आपका 0 ही दिया हुआ है तो left hand limit वी 0 right hand limit वी 0 f v 0 जो आपको given है hence f x is a continuous at x equal to a तो यह at x equal to a पर कैसा function हो जाएगा यह आपका continuous function आपका हो जाएगा अब आप देखिए question number 9 question number 9 क्या है इसमें आपको दिया हुआ है exam ने the continuity of f x at x equal to pi y2 limit यहाँ कुछ भी हो सकती है limit यहाँ एक real number कुछ भी हो सकता है और आपको यहाँ left hand limit लगानी है यही पर आपको right hand limit लगानी है और फिर देखना है क्या आता है जो आप left hand limit लगाओगे तो यहाँ आपको क्या put करना पड़ेगा यहाँ आपको limit left hand limit में तो आपका आएगा limit x tends to आपका आएगा πाई y2 माइनस आएगा πाई y2 माइनस fx के value यही रहेगी आगे देखें आगे चलते हैं सब के लिए रो जाएगा यह किया हुआ है तो देखें fx के value यह है left hand limit लगाई at x equal to 5y2 पर अभी जो मैंने बताया fx fx के value यही है अब आप substitute करोगे जब आप substitute करोगे तो क्या आएगा है यह poteng x equal to 5y2 माइनस लगा हुआ है तो 5y2 माइनस h हो जाएगा जैसे ही आप इस function को x को h में change करोगे तो यह limit h tends to 0 आ जाएगा cos x की जगए 5y2 माइनस h आ जाएगा नीचे भी x की जगए 5y2 माइनस h करोगे तो आगे माइनस दिया हुआ sin change हो जाएगे 5y2 से 5y2 cancel हो जाएगा cos 90 माइनस theta sin theta होता है तो sin h over h हो जाएगा यह आपका 1 के एकुल होता है तो यह आपकी equation first है जिस तरीके से हमने left hand limit लगाई उसी तरीके से हम अब right hand limit अपनी लगा देंगे तो right hand limit में यह x tends to 5y2 पलस आजाएगा पलस आने के बाद यह आएगा putting होगी x equal to 5y2 पलस h putting होने के बाद h tends to 0 आएगा यहाँ यह value रख दी जाएगी 5y2 से 5y2 cancel हो जाएगा cos 90 पलस theta second quadrant में cos negative होता है तो minus sin h हो जाएगा और नीचे minus h है ही minus से minus cancel हो जाएगा तो limit h tends to 0 sin h over h यह आपका 1 होता है यह आपके equation second हो जाएगी तो left hand limit equal to right hand limit equal to 1 implies limit x tends to 5y2 fx equal to 1 also f 5y2 1 दिया हुआ है तो left hand limit भी 1 है right hand limit भी 1 है और f 5y2 भी 1 है तो यह आपका जो function है कैसा हो जाएगा आपका यह continuous function हो जाएगा इससे आगे देखिए question number 10 question number 10 में which of the following functions are continuous at the indicated points बेल्गुल same है यह भी आपको indicated points का मतलब होता है कि जैसे यह 0 है तो यह 0 पर क्या होगा continuous होगा या not continuous और discontinuous होगा तो जो छोटा interval होता है वो less than वाला होता है जो बड़ा interval होता है वो greater than वाला होता है यह less than का sign होता है और यह greater than का यह होता है negative value negative value यह होता है positive value हमेशा इसमें left hand limit लगाई जाती है और इसमें आपके right hand limit लगाई जाती है यह आपको ध्यान रखना है, आगे चलिए, अब देखिए, इसमें तो लगेगी आपकी left hand limit, यह बड़ा interval है, इसमें लगेगी आपकी right hand limit लगेगी, इससे आगे देखते हैं चलिए, क्या आएगा, देखिए, यह question आपका था, indicated point पर सी आपको denote कराना था, fx equal to लिख दिया है, left hand limit, देखो छोटा interval है, fx, इसके छोट interval के सामने function क्या आपका x है, इसमें limit लगाई, limit लगाने के बाद putting हुई, putting लगाने के बाद हमें h में change हुआ, जब यहाँ limit h tends to 0 रखोगे तो minus 0, तो जो 0 होता ना तो minus का होता है, 0 तो हमेशा 0 ही होता है, यह आप आपका equation first हो जाएगा, right hand limit बड़े interval में लगेगा, इस interval में, इसका function क्या एक सोकेर, तो यहाँ एक सोकेर लिया जाएगा, फिर आप putting करोगे, putting करने को आदी आएगा, h की जगा 0 रखोगे, 0 का सोकेर भी आपका 0 ही आएगा, यह आपके equation second आपके हो जाएगी, तो left hand limit equal right hand limit, यह भी 0, यह भी 0, तो equal 0 हो गया, तो यह 0 का equal आगया, also F0, F0, अब देखो यहाँ equal का sign लगा हुआ है, तो यहीं पर हम यहीं से हम F0 नका लेंगे, कहां से, greater than के साथ equal लगा हुआ है, तो इसका जो function हो क्या, x सोकेर है, तो 0 का सोकेर क्या हो जाएगा, यह 0 ही हो जाएगा, तो क्या किया, यह 0 है, तो यह यहाँ 0 नकल आया, left hand limit भी 0, right hand limit भी 0, F0 भी 0, तो यह जो function है आपका कैसा हो जाएगा, यह continuous function आपका हो जाएगा, ऐसे ही आपका second part है, left hand limit इसमें लगेगी, right hand limit इसमें लगेगी, F0 भी आपका इसमें लगेगा, third equation जो होनेगी, left hand limit minus 1, right hand limit plus one, दोनों ही equal नहीं आ रहे, left hand limit, not equal right hand limit, does not exit, तो यह discontinuous हो जाएगा, और question आपका यहीं कतम हो जाएगा, इसके बाद में third part अपना देखिए, third part में आपका क्या दिया हुआ है, Fx equal to, चोटा interval यहाँ लगेगी, left hand limit, फिर आपका जो बड़ा interval है, बड़े interval में क्या है, पोटे interval में के सामने यह function है, इसमें तो आपकी left hand limit लगेगी, यहाँ left hand limit, वही putting होगा, putting होने के बाद यह 2 आजाएगा, equation first, इसके बाद में जब हम आगे चलेंगे, तो इसे देखिए right hand limit, right hand limit बड़े interval वाले function में लगाए जाएगा, इसमें, right hand limit में आजाएगा आपका 2, तो left hand limit equal to right hand limit equal to 2 आपका आचोका है, also f0 भी आपका 2, तो यह आपका continuous function आपका हो जाएगा, इससे आगे देखिए, question number 11, question number 11 में क्या है, discuss the continuity of the following functions at x equal to 1, अब x equal to 1 पर continuity आपको देखानी है, तो continuity देखाने के लिए फिर वही बात है, जो छोटा interval होता है, उसमें तो आप left hand limit लगाओगे, और जो आपका बड़ा interval होता है, उसमें आप क्या लगाओगे, right hand limit आप उसमें लगाओगे, अब देखिए, इसका first part है, fx equal to, यह जो दिया हुआ है, question को हम आगे बढ़ाते हैं, तो यह आपका आजाएगा, देखिए, यहाँ ध्यान से, तो यह है, तो क्या आएगा, fx equal to, यह दिया हुआ है, one plus x, zero less than equal to x, less than equal to one आपका दिया हुआ है, यहाँ देखिए, two minus x, x greater than, equal to one दिया हुआ है, अब यहाँ तो x की जो value है, first interval में, zero और one के बीच में, यह इनके equal है, और second वाले उसमें, function में, x की जो value है, वो one से बड़ी है, तो यहाँ तो one स से जोटी है, इसका मतलब छोटा interval यह है, और बड़ा interval आपका यह है, तो छोटे interval में, आपकी left hand limit लगेगी, और बड़े interval वाले function में, आपकी right hand limit लगेगी, तो यहाँ से आपकी left hand limit, यह लगी जाएगी, one minus, putting होगी, इसे solve कर लेना, limit लगा देना, equation first आपका यह आ जाएग right hand limit नीचे वाले में लगेगी, क्योंकि बड़ा interval है, exchange to one plus, तो यहाँ लगने के बाद में, यह आपका one आ जाएगा, equation second, from equation first and second, यह two है, यह one है, तो left hand limit not equal right hand limit, क्या हो जाएगा, does not exit, hence fx is discontinuous at x equal to one, तो यह मैं आपको कई कई बार बता चुका हूँ, कि जो आपका interval छोटा होता है, उसमें आपकी left hand limit लगाई जाती है, जो आपका बड़ा interval होता है, उसमें right hand limit लगाई जाती है, और जिस interval के साथ, less than के साथ, यह greater than के साथ, आपका equal का sign दिया हुआ होता है, उससे आप f0, f1 f2 आप निकाल देती हो, तो ऐसे आपका यह second है, second जो आपका है, तो second में क्या होगा, second में आपका आजाएगा, देखिए, fx equal to 5x minus 4, 0 less than x less than 1, तो यह आपका छोटा interval है, यह हमारा बड़ा interval है, क्योंकि यहाँ तो x के वैली 0 और 1 के बीच में लाई करती है, यहाँ आपकी x के वैली 1 के equal भी है, और x के वैली 1 के equal है, या 1 से बढ़ी है, और 2 से छोटी है, तो यहाँ यह नीचे वाला बड़ा interval है, यह छोटा interval है, तो आप left hand limit लगाओगे, उपर वाली function में, क्यों one per limit लगानी है, तो one common भी है, इन दोनों में देखो, जो number आपका common होता, उसी per limit लगती है, तो यहाँ देखिए, यहाँ आपकी left hand limit लगेगे, left hand limit लगने के बाद, आपका putting होगा, x equal to one minus h, putting होने के बाद, h में change हो जाएगा, यह one आजाएगा, equation first हो जाएगे, right hand limit नीचे वाले function में लगेगी, लगने के बाद, x tends to one plus आएगा, तो यहाँ h tends to zero, x की अब यहाँ हमें zero put करना है, जब आप zero put करोगे, तो देखिए, तो यह आपका solve करने को आद यह आएगा, इसके बाद में h की जगए zero रखोगे, यहाँ भी h की जगए zero रखोगे, आगे से eliminate हो जाएगा, तो यह आपका one आ जाएगा, तो left hand limit equal to right hand limit, equal to one आपका आचुका है, यह आचुका है, limit exchange to one, fx equal to one, अब f1, f1 आप कहां से नकालोगे, हम थोड़ा उल्टा हो जाते हैं, देखिए, f1 आपका यहाँ से निकलेगा, क्योंकि x equal to one यहाँ दिया हुआ था, तो f1 आ हम कैसे नकालेंगे, तो इसके सामने function कौन सा है, four into one का square, minus three into one, solve कर यह से, four one जा four, minus three, तो यह भी तो students one ही आया ना, तो जब यह one आया, तो left hand limit भी one है, right hand limit भी one है, f1 हमने यहाँ से नकाला, यह भी आपका क्या है, one ही है, तो आपका क्या हो जाएगा, यह continuous function हो जाएगा, इसके बाद देखिए, इस question पर हम चलते हैं, तो यह question आपका दिया हुआ है, greater than, इसमें लगेगी आपकी right hand limit, इस function में, और यह आपका f1 जो है, यह आपका 3y2 आपका दिया हुआ ही है, अगर यह तीनों ही equal आ जाते हैं, तो continuous होगा, वरना नहीं होगा, left hand limit में आपका one आया, right hand limit में आपका two आया, left hand limit not equal, right hand limit does not exit, discontinuous हो जाएगा, question यहीं और यह खतम ह हो जाएगा, अब इसके बाद में देखिए, fourth part है आपका, here fx equal to, अब देखो यह greater than है, right hand limit, इस function में आपकी लगेगी, यह यह यहाँ less than है, यह आपकी left hand limit सीधे, constant में कभी भी limit नहीं लगाई जाती है, जो आपकी left hand limit लगेगी, left hand limit वो equal to सीधा 3 आजाएगा, equation second उसे मान देखिए जाएगा, इसके बाद में f1, f1 जब आप नकालोगे, यहाँ से निकलेगा, two into one plus one, कितना हो जाएगा यह, यह three हो जाएगा, three, तो यह भी आपका three है, यह भी three आया, right hand limit आप यहाँ लगाओगे, first वाले function में, right hand limit लगेगी, limit exchange to one plus, right hand limit लगने के बाद सब्सिट है, right hand limit लगेगी, f3 भी आपका three है, तो सारा कुछ यह, f1 भी three है, तो यह सारा कुछ यह आपका equal हो गया, तो यह आपका continuous function आपका आचुका है, इसके बाद में देखिए, अब यह क्या है, here fx equal to x की पावर n minus one, over x minus one, if x not equal to one, n minus one, if x equal to one दिया हुआ है, तो यह आपका है, यह continuous और discontinuous आपको दिखाना है, तो left hand limit भी आप इसी में लगाओगे, right hand limit भी आप इसी में लगाओगे, क्यों लगाओगे, क्योंकि ना तो यहाँ less than का sign है, ना यहाँ greater than का sign है, और जिस interval में less than greater than नहीं होता, उसी function में left hand limit लगती है, उसी function में आपकी right hand limit लगती है, students मैं इसको बता देता हूं, at x equal to 1 पर, तो left hand limit यह इसने लखा, x tends to 1 minus हो जाएगा, तो जब 1 minus आपका हो जाएगा, तो x की n minus 1 over x minus 1, यह जो होता है, इसका एक formula होता है, students आपने plus 1 में पढ़ा होगा, n 1 की power n minus 1, यह इसका formula होता है, किसका formula होता है, यह formula होता है, यह formula होता है, equal to limit x tends to, x tends to 0, x की power n minus 1 over x minus 1 का जो formula होता है, वो होता है, n, जो यहाँ power होती, n, a की power n minus 1, तो यहाँ, इसकी वज़ा हम सीधा नकाल देते हैं, तो left hand limit जो आपके आएगी, वो आपके आजाएगी, n, n की value तो n नहीं है, a की value यहाँ 1 है, n minus 1, limit आपके आगे दी हुई है, limit x tends to, 1 minus, अब परंतु यहाँ x है ही नहीं, यह तो n नहीं आ चुका है, जो x ही नहीं है, तो आपके equation first ही हो जाएगी, n, equation first, ऐसे आप right hand limit लगा होगे, right hand limit में भी आपका यह n नहीं आएगा, यह आपका equation second हो जाएगा, फिर मैं आपको बता देता हूँ, एक formula आपका होता ह है, formula होता है, पलस वन का, limit x tends to, यह होता है आपका, 0 x की power n, minus 1 over x minus 1, यह आपका क्या होता है, n into 1 की power, मतलब a की power n minus 1 होता है, यह आपका formula होता है, तो यह आपको करना है, तो देखिए, इसके बाद में दोनों ही आपके n ना चुके हैं, तो यह भी आपका n ना चुका है, इ इस तरीके से कर लेना जैसे मैंने आपको बता है, और left hand limit, n ना चुका है, इसी तरीके से right hand limit भी आपका, कितना आ जाएगा, आपका n ना जाएगा, तो यह आपको second, बाकी जबाब f1 नकालोगे, f1 आपका given n minus 1, तो left hand limit, right hand limit के equal तो है, परंतो f1 के equal नहीं है, तो यह इसका discontinuous हो जाएगा, मैंने आपको पहले भी कहा था, कि यदि आपके तीन ही condition एक को लाती हैं, तो ही यह function आपका continuous होगा, otherwise यह आपका discontinuous हो जाएगा, इससे आगे देखिए, यह आपका question number 12, question number 12, discuss the continuity of the function, fx at x equal to 1y2 where, तो 1y2 पर आपको limit लगानी है, यहाँ देखे 0 और 1y2 के ब लगानी है, at x equal to 1y2 पर आपको limit लगानी है, इसका मतलब x के वेली 0 और 1y2 के बीच मिलाई करती है, यहाँ x के वेली 1y2 और 1 के बीच मिलाई करती है, तो यहाँ तो 0 और 1y2 और 1 के बीच मिलाई करती है, तो इसका मतलब यह आपका छोटा interval है, छोटा interval है, तो यहाँ left hand limit लगेगी और यह बड़ा इंटर्वल है तो यह राइट हैंड लेमिट लगेगी तो यह आपको ध्यान रखना है आगे चलिए लेप्ट हैंड लेमिट किसमें ऊपर वाले फंक्शन में left hand limit लगाई putting किया इसे solve करके 0 आया equation 1 right hand limit बड़े फंक्शन में putting किया यह आपका 1 आया तो यह आपका equation second हो जाएगा तो यह तो आया आपका 0 यह आपका 1 left hand limit not equal right hand limit question यहीं खतम हो जाएगा limit x tends to 1y to fx does not exit जो exit ही नहीं करता है तो discontinuous हो जाएगा थड़े equation को बनाने की जरूरत ही हमको नहीं है इससे आगे आप देखिए क्या आएगा test the continuity of the function fx at x equal to 0 at x equal to 0 पर फिर यह modulus function आ चुका है modulus function को हम plus minus का लेते हैं जो fx लोगे एक वार जिस पर modulus लगा हुआ है magnitude लगा हुआ x पर एक वार magnitude वाली x को minus का ले ले जाएगा एक वार इससे plus का ले ले जाएगा जो आप इससे minus का लोगे तो यहां less than मा आता है interval और जिसमें plus में लोगे आप वाह greater than मा आता है तो देहां से देखिए students x x cancel हुआ one bar यहां x x cancel हुआ one bar तो यह तो minus one आया यह one आया अब देहां से देखो left hand limit आपके minus one right hand limit आपकी one अब जब left hand limit और right hand limit equal नहीं है तो यह does not exit करेगा यह discontinuous हो जाएगा left hand limit minus one क्योंकि constant में कभी भी limit नहीं लगाई जाती limit हमारी variables में लगाई जाती है ऐसे right hand limit आपका one आगया यह तो minus one आया यह one आया तो यह आपको discontinuous हो चुका है इस से आगे देखिए क्या करते हैं question number 14 पर question number 14 क्या है prove that the following function is discontinuous at x equal to a तो इस पर यह discontinuous होगा अब क्या करते हैं हम यह कोई जरूरी नहीं है कि हम इसको एक वर plus का ले एक वर minus का ले हम ले भी सकते हैं और नहीं भी ले सकते हैं अब यदि आप इसमें सीधा limit लगाना चाहो तो यहाँ देखो ना तो less than दिया हुआ है ना यहाँ greater than दिया हुआ है तो left hand limit भी इसी में लगेगी right hand limit भी इसी में लगेगी left hand limit at x equal to a पर limit x tends to a minus हो जाएगा तो जब आप left hand limit लगाओगे putting होगा x की जगे a minus h रखोगे minus a a से आपका a cancel हो जाएगा नीचे भी आपका a से a cancel हो जाएगा minus h का magnitude है plus h यह आए जाएगा h over h h से h cancel हो जाएगा तो minus h यह आपका equal number first आ चुका है अब इसी function में आप right hand limit लगाओगे तो इसी function में आप right hand limit लगाओगे तो देखिए जब right hand limit आपके लगेगी limit x tends to a plus हो जाएगा तो यहाँ पार x की जगए a plus h रखा जाएगा नीचे भी a plus h तो a से a cancel हो जाएगा यहाँ भी a से आपका a cancel हो जाएगा तो magnitude of h over h जब function वार h में change हुआ तो limit भी h tends to 0 according to function लगेगी तो क्या हो जाएगा h से h cancel हो जाएगा one war cancel हुआ limit h tends to 0 equal to 1 आ चुका है तो left hand limit not equal to right hand limit क्यों क्योंकि left hand limit आपके आई थी minus 1 और right hand limit आपके आई है plus 1 तो यह equal नहीं है तो यह discontinuous function आपका हो जाएगा इस से आगे देखिए क्या करते हैं देखो alternate कर दिया इसने एक और minus का ले लिया एक और plus का यह cancel हुआ minus 1 यह भी cancel हुआ plus 1 तो left hand limit minus 1 right hand limit plus 1 तो discontinuous यह हो चुका है तो आप modulus वाले function में सीधी limit भी लगा सकते हो और उसको plus minus में change भी कर सकते हो फिर आपका example यह 15 दिया हुआ है discuss the continuity of the following function at x equal to 1 at x equal to 1 पर continuity आपको दिखानी है तो आपको क्या करना देखो इसने फिर क्या किया है एक वार जिस पर magnitude लगा हुआ था एक वार इसे minus का ले लिया है और एक वार इसे plus का ले लिया है minus का लेगा तो यह less than में आएगी आएगी आपकी limit interval में और जब आपका यह plus का लिया जाएगा function तो यह greater than में तो यहां तो आपकी left hand limit लगेगी यहां आपकी right hand limit लगेगी और यहां आपका f1 आपका 2 आपका है तो क्या करोगे a so कर minus b so कर खोलोगे आप इसे factorize करना पड़ेगा factorize नहीं करोगे तो zero upon zero form आपकी आजाएगी तो यहां x minus 1 से x minus 1 cancel हो जाएगा तो x plus 1 आगया तो यह आपकी left hand limit लगेगी वाले वाला function है यह अब यहां x minus 1 और x plus 1 आएगा तो x minus 1 से x minus 1 cancel हो जाएगा देखो x minus 1 x plus 1 over x minus 1 इस से यह cancel हुआ तो यह x plus 1 इस तरीकी से आए ठीक है इसके लिए x greater than 1 जहां आप function को positive लेते हो वहां आपका greater than का sign आता है जहां function को negative लेते हो model वाले function को वहां आपका less than वाला आता है जो interval है इसके बाद में यह छोटा interval है left hand limit इसमें लगेगी तो minus 2 आ जाएगा इसके बाद देखिए बड़ा interval यह है नीचे वाला इसमें right hand limit लगेगी यह minus 2 यह plus 2 equal है नहीं तो discontinuous function आपका हो जाएगा आगे चलिए question number 16 आपका दिया हुआ है क्या दिया हुआ है इसमें भी model दिया हुआ है आपका the model दिया हुआ है तो देखिए at क्या दखाना है at x equal to 3 पर इसकी continuity आपको चेक करनी है 3 पर कैसे चेक करोगे fx वाला function जो दिया हुआ ले लिया है सीधा limit भी आप लगा सकते हो और इससे आप negative positive भी ले सकते हो दो नहीं बात हैं दोनों तरीके से question आपका हो जाएगा इसने फिर वोई काम किया है एक वार magnitude वाले function को minus का लिया तो interval आपका less than में बना और ये left hand limit का function आपका है एक वार इसे positive लिया magnitude वाले function को केवल ये यहाँ right hand limit आपकी लगेगी इससे ये cancel हो गया इससे ये cancel हो गया तो minus 1 over x less than वाला function left hand limit ये 0 है ये fix है यहाँ 1 over x x greater than तो यहाँ आपकी left hand limit लगेगी यहाँ left hand और यहाँ आपकी right hand limit लगेगी आगे चलते हैं देखते हैं देखें left hand limit आपकी इसी function में लगी हुई है न तो ये putting हो जाएगा 3 minus h लगाने के बाद ये आपका equation first आ जाएगा right hand limit में ये आपका equation second आ जाएगा ये minus 1 y 3 ये plus 1 y 3 equal नहीं है equal नहीं है तो does not exit करेगा और ये discontinuous आपका हो जाएगा इससे आगे देखिए example 17 आपका exam ने the continuity of f x equal to 2 x minus magnitude of x at x equal to 0 पर आपको continuity दखानी है तो क्या करोगे f x equal to ये है अब x का magnitude लिया हुआ है एक वार हम इसे plus कलेंगे x को एक वार हम minus कलेंगे जब आप इसे plus कलोगे तो ये greater than equal to आ जाएगा जब plus कलोगे तो आगे तो minus ही है ना तो 2 x minus x तो आपका x ही आ जाएगा एक वार जब आप इसे minus कलोगे तो minus कलोगे तो minus minus plus हो जाएगा ये 3 x आ जाएगे less than आ जाएगा तो less than वाले function में आपकी left hand limit लगेगी और greater than वाले function में आपकी right hand limit आपकी लगेगी तो left hand limit less than वाले function में यहाँ पर यह जीरो आया, equation first, right hand limit, बड़े interval में, तो यह यहां से आपका, यह भी आ जाएगा, आगे देखिए, यह तो आपका आ चुका है यहां, जीरो, और यह भी आपका आ चुका है, जीरो, तो left hand limit, equal to right hand limit, equal to zero, अब यहां equal का sign भी तो दिया हुआ है, यह दिया हुआ है, तो यहां स function हो जाएगा, इसके बाद में आप देखिए, question number 18, फिर देखो, एक्जामनी दे continuity of, fx equal to, magnitude of, x minus b at x equal to, जो यह दिया हुआ है, बी दिया हुआ है, तो बी पर यह continuity दखानी है, तो आपको, यदि negative positive नहीं लेते हो, तो इसी function में तो आप left hand limit लगा देना, इसी function में आप right hand limit जो आप left hand limit लगाओगे, तो limit आपके x tends to b minus आएगी, putting होगा, x equal to b minus h, यहाँ put हो चुका है, b से b cancel हो चुका है, minus h का magnitude h आजएगा, h की जग 0 रखोगे, तो यह 0 आएगा, यह आप equation first है, उसके बाद right hand limit, x tends to b plus हो जाएगा, b plus h यहाँ put होगा, b से b cancel हो जाएगा, h का magnitude h आ अब आपका f b नकालोगे, f b भी आपका यहाँ से नकलेगा, magnitude of b minus b, b से b cancel हो जाएगा, 0 का magnitude 0 ही होता है, एक question आपके थड़ा जाएगी, from equation first second end, थड़ तीन ही equal है, left hand limit, equal to right hand limit, equal to f b, तो यह आपका कैसा function हो जाएगा, continuous function हो जाएगा, कैसा function हो जाएगा यह, continuous function, इसके function, f is defined by the rule, अब यहाँ देखिए, यह आपका, discuss the continuity at x equal to 1, तो यह जो बड़ी bracket में जो function होता है, तो यह students, यह greatest integer function होता है, कैसा function होता है, greatest integer function होता है, तो आपको यह देखिए, f x दिया हुआ है, left hand limit भी आपको इसी में लगानी है, right hand limit भी आपको इसी में लगानी है, तो left hand limit यह लगा दी, यह substitute किया 1 minus h x की जगह है, तो 1 minus h किया तो यह आचुका है, 1 से आपका 1 cancel हो चुका है, यहाँ भी 1 से आपका 1 cancel हो चुका है, तो यह आपका h आया, यह 0 minus h आया, तो यहाँ से देखिए, तो यह आपका आजाएगा, जब h 10 to 0 रखोगे, यह तो 0 आजाएगा, अच्छा, यह आपको याद रखना है, यह remember रखना है आपको, यह यहाँ पर note कर लेना है, इसे note, n-o-t-e, यदि greatest integer function के अंदर, greatest integer function के अंदर, कहीं भी आपका minus h आता है, तो जब limit आपके h 10 to 0 लगती है, तो 0 नहीं होता है, h 10 to 1 हो जाता है, क्या हो जाता है, h 10 to 1, किसमें greatest integer function में, greatest integer function क्या होता है, वो function जो बड़ी bracket के अंदर दिया हुआ हो, वो greatest integer function होता है, इस वज़े से, यह तो 0 हो चुका है, यह आपका minus 1 हो चुका है, left hand limit में, और आप right hand limit इसी function में लगाओगे, limit h 10 to, क्या आ जाएगा, यह 1 plus, x 10 to 1 plus आ जाएगा, potting करोगे, potting करने को जाएगा, इसके बाद यह आएगा, अब यह तो 0 हो जाएगा, पलस h है, और यह minus h है, तो यह यहाँ से minus 1 हो जाएगा, यह आपके equation second हो जाएगी, उसके बाद left hand limit equal right hand limit equal to आपका minus 1 आया, उसके बाद में इसे last में देखिए, last में आप क्या देखोगे, यहाँ आप F1 put और क आ चुका है, 0 आ चुका है, तो यह भी आपका 0 आ गया, अब क्या हुआ, left hand limit equal to तो है right hand limit के, पर हम तो यह equal नहीं है, किसके F1 के equal नहीं है यह, यह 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 दिसकन्टिनिस फंक्शन हो जाएगा, मैंने आपको पहले भी बताया था, कि यह तीनों ही condition आपके equal आती है, तो continuous होता है वरना ये discontinuous आपका हो जाता है इसके बाद हम देखेंगे क्या है question आपका ये दिया हुआ है question number 20 question number 20 में क्या है fx equal to greater stint जरी दिया हुआ है इसी में left hand लगानी है इसी में आपको right hand limit लगानी है क्योंकि यहां ना तो less than का interval है ना greater than का interval है तो left hand limit लगाओगे तो one minus h put किया जाएगा अब minus h की जगे आप put क्या करोगे यहां आप one put करोगे तो one minus one zero हो जाएगा तो यह minus one over minus h तो one over h one over h तो इसका मतलब one over zero one over zero क्या होता infinity होता है अब आप right hand limit लगाओगे right hand limit में आप put करोगे x equal to one plus h तो यहां one plus h तो यह h change to क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा क्यों plus h है तो one minus one zero zero upon zero यह आपका second हो जाएगा अब यह तो आपका infinitive हुआ यह आपका zero हुआ तो left hand limit not equal to right hand limit does not exit तो does not यह जो है आपका function जो है discontinuous हो जाएगा इसके बाद में आप देखिए यह last question साइद आपका हो सकता है इसके बाद एक आप question और होगा बस तो देखिए इस वीडियो में तो यह आपका question number 22 find the value of k, k की value निकालनी है मैंने एक वार पहले इस वीडियो में कहा था आप से कि यदि function आपके continuous दिये हुए है और आपको k की value, a की value, b की value, c की value पूछ सकता है तो आप क्या करोगे left hand limit, right hand limit को निकाल करके उनको दोनों को equal कर दिया जाएगा और वहां से आपकी value निकल आएगा आप देखो बड़ा interval है उपर वाला क्योंकि greater than है तो यहां तो लगेगी right hand limit, बड़े interval में यह आपका छूटा interval है तो नीचे वाले में लगेगी आपकी left hand limit, left hand limit, धान रखना, तो left hand limit जो है आपकी नीचे वाले interval में फूर में, अभी आपका constant है, constant में limit नहीं लगाई जाती तो फूर यह आजाएगा, right hand limit लगेगी उपर वाले function में, उपर वाले function में right hand limit लगाओगे तो यह आपका आजाएगा जब limit लगाओगे, अब आपको यह पता है कि जो यह function दिया हुआ है, यह continuous दिया हुआ है, तो left hand limit को हम किसके equal कर देंगे, equation first को, equation first को हम equation second के equal कर देंगे, क्योंकि यह continuous function है, तो यह आपका जाएगा F1 क्या आएगा, यहाँ से देखो, equal कर निचान दिया हुआ है, तो F1 यहाँ से आपका आजाएगा, जब X की R into K, तो ये भी आपका K या जाएगा, या आपके एक्वेशन थड़ाएगे, तो ये आपका आजाएगा, 4 equal to K, तो K equal to 4 आपका आपका answer यहाँ आजाएगा, इससे आगए देखिए, question number 23, question number 23 में क्या दिया हुआ है, 4 what value of K फिर वो ही बात है value of K नकालना है बहुत simple question important भी है और बड़ा आसान question है interesting question है यह इस तरीके के जो question है वो exam में पूछ लिए जाते हैं competitive exam में भी पूछ लिए जाते हैं अक्सर यह देखने को मिलते हैं ऐसे questions तो क्या है continuous दिखाना है दिया हुआ है यह किस पर 4 पर और K की value आपको नकालनी है तो left hand limit भी इसी में लगाओगे right hand limit भी आप इसी में लगाओगे पहली बात तो यह है यदि आप left hand limit और right hand limit नहीं लगाना चाहते तो आप खाले limit भी लगा सकते हो आप खाले limit x tends to 4 इसमें लगा सकते हो आप सीधे और वही काम इसने किया है limit x tends to 4 fx limit x tends to 4 x so care minus 16 y x minus 4 a so care minus b so care का formula लगेगा x minus 4 into x plus 4 over x minus 4 इससे यह क्या हो जाएगा cancel x plus 4 आपका आया अब x की जागा आप 4 रखोगे तब 4 plus 4 8 हो जाएगा equation first आपकी आजाएगी इसका बाद में देखिए but f4 f4 किसके equal दिया हुआ है k के equal दिया हुआ है इससे आप equation second मानोगे first और second को equal कर देंगे क्योंकि यह जो function दिया हुआ है यह continuous दिया हुआ है k equal to यहां से आपका 8 आजाएगा क्योंकि इसने लखा हुआ भी है कि since the function fx is continuous at x equal to 4 तो यह limit x tends to 4 fx equal to f4 implies k equal to 8 आपका जो यह है आपका answer आचुका है तो यह video जो है इसमें हमने कितने questions किये है students हमने इसमे 23 questions complete किये है इसके कुछ parts भी हमने बहुत सारी problems इसमें हमने लिये है और बड़े ध्यान से आपको यह समझाया है बहुत धीरे धीरे आपकी वीडियो की हमने शुरुआत की थी आपको यह करना है चाहे कोई plus two में बच्चा हो या plus one में हो क्योंकि यह chapter तो आपका plus one में भी है और चाहे कोई भी students या हमारा कोई साथ ही competitive exam के कोई तयारी कर रहा हो उसके लिए यह जो वीडियो है बड़ा ही useful है यह आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे like करें चैनल को subscribe करें और जो bell icon है उसे press कर दें Thank you बड़ा हो